अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं jkdastaan और मैं हूं आपके साथ bilalbhallesi। नौजवान तबके को सवाल करना अच्छा लगता है और जो है इनका जो राब्ता होता है वो सोशल एक्टिविस्ट, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट के साथ ज़्यादातर होता है। वहीं आज हम जो है अवैस साहब से बात करेंगे, अवैस चौधरी साहब से बात करेंगे जो भद्रवाह से ताल्लुक़ रखते हैं, एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और म्युनिसिपल कमेटी के अंदर जो है इन्होंने इलेक्शन भी लड़ चुके हैं, उसके हवाले से भी बात करेंगे। डोडा में जो है काफ़ी परेशानियाँ आ रही हैं, उसके हवाले से भी बात करेंगे। तो पहले जो है हम अवैस साहब का स्वागत करते हैं jkdastaan में।
बहुत शुक्रिया बिलाल साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए।
जी अवैस साहब, जिस तरह जो है डीडीसी इंतखाबात हाल ही में हुए, क्या कहना चाहेंगे? क्या इसके बाद जो है बदलाव आएगा, कुछ तामीर व तरक्की होगी या नहीं?
देखिए बिलाल साहब, जहाँ तक तामीर और तरक्की की बात है, वो जम्मू कश्मीर में दफ़ा 370 की मनसूखी के बाद जिस रफ्तार से चल रही थी, उस उस रफ्तार पे और एक जो है क्वेश्चन मार्क लग गया और वो रफ्तार और धीमी होते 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 आज इस मकाम तक पहुंची है कि जो चीज़ें, जो हकूक़, फंडामेंटल राइट्स जिनको कहते हैं, बाहर रियासतों में है या बाकी रियासतों में, बाकी यूटीज़ में है, वो जम्मू कश्मीर में फंडामेंटल राइट नहीं है। तामीर तरक्की तो हमें कहीं नज़र नहीं आई, कंट्रोवर्सीज़ की ही बात है, सियासत ही हो रही है, बयानबाजी होती है, इसके अलावा हमने कुछ देखा नहीं। रही बात आपने डीडीसी इलेक्शंस की बात की, तो उम्मीद हमें ख़ास जो है इन इलेक्शंस से या चुने नुमाइंदे, मैं नुमाइंदों पे नहीं जाऊंगा, हर एक नुमाइंदा है जिसने भी कंटेस्ट किया उसने इस सोच के साथ किया कि शायद वो किसी के काम आए, आ पाए या कुछ माशरे के लिए या कुछ अपने इलाके के लिए कर पाए। लेकिन जहाँ तक एक गवर्निंग अथॉरिटी जो है आपकी central government, government of India, उसका जो हम देख रहे हैं रवैया यूटी की तरफ किस तरह का रहा है और उसका यूटी के लोगों की परेशानियों की तरह, मुझे बहुत कम आ, कभी ये एहसास हुआ कि सेंट्रल गवर्नमेंट या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जम्मू कश्मीर के लोगों से कोई वास्ता या राब्ता रखना चाहती है। यहाँ के रिसोर्सेज पे उसके भले नज़र है, लेकिन आ, मुझे नहीं लगता कि आ, कोई डीडीसी हो या आ, पंचायत जो है आपका, पंचायत के इलेक्शंस की एक ग्रास रूट लेवल पे जो है स्ट्रेंथनिंग की बातें जो करते आए हैं, वो कहीं किसी भी हद तक जो है आ, मतलब एक इल्यूजन, एक धोखाधड़ी के तौर पे ही हम इसको समझते हैं।
अब ये सब एक सहाफ़त के मैदान से आप जो है आते हैं, लेकिन बाद में सियासत में आते हैं, क्या वजह रहती है कि सहाफ़त से आप जो लोगों के काम कर सकते हैं वो आप सियासत में कर सकते हैं? क्या कहना चाहेंगे, क्यों आए सियासत में?
देखिए, सहाफ़त हो या सियासत हो, ये सब मामले जो हैं माशरे के लिए हैं, सोशल कॉज के लिए हैं। मैं नहीं समझता कि एक सहाफ़ी जो है, एक सहाफ़ी प्रोफेशन है या कोई इस तरह का। मैं एक सहाफ़ी के तौर पे जब भी काम कर रहा था या काम करता हूँ तो उसमें कॉज एक सिंपल सा है कि मुझे सोशल वर्क करना है, मुझे समाजी कारकुन की तरह काम करना है, मुझे समाज के लिए काम करना है, मुझे सोसाइटी के डाउन ट्रोडन लोगों के लिए काम करना है, मुझे गरीब गुरबा की आवाज़ बनना है, उसकी आवाज़ बनना है जिसकी आवाज़ नहीं है। वहीं अगर सियासत की बात करें तो सहाफ़त में कमेंटेटर बन के रह गए हुए हैं हम लोग। हम लोग कमेंट कमेंट्री ही करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा हम कुछ कर भी नहीं सकते थे। हम हम जो है सरकार और इंतज़ामिया के बहरे कानों तक जो है अपनी आवाज़ पहुंचा तो देते हैं, लेकिन वो जो है वो इस तरह का बन के रह गया है जिसके हाथ नहीं है वो कुछ कर नहीं सकता इंतज़ामिया और वो कुछ करता भी नहीं है। तो कमेंटेटर कब तक बने रहें? तो सोचा शायद सियासत में जाके कुछ जो है वो वो ख़ास पर्टिकुलरली मैं आपको बताऊं कि मेरा सियासत पे उतरने का एक एक मकसद ये भी बना कि जिस इलाके से मैं आता हूँ, जिस म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से मैं, कॉरपोरेशन माफ़ी चाहूँगा, कौंसिल है, कौंसिल भी नहीं है, इनफैक्ट कमेटी है, तो उस पर कभी वो कौंसिल भी नहीं बना पाया उसको कोई।
जी जी
भद्रवाह म्यूनसिपल कमेटी है और वहाँ पे इलेक्शन कंटेस्ट करने का आ, मसला ये नहीं था कि एक पर्टिकुलर, हम कोशिश कर रहे थे, नौजवानों ने बहुत से कोशिश की इस बार कि कहीं ना कहीं वो अपनी जगह बना पाएँ और कहीं ना कहीं वो आ, कुछ इस तरह का एक चेंज ला पाएँ जिससे जो है आ, कोई फ़ायदा हो हो सके, जो है ये पिछड़ा हुआ तबका जिसको सालों साल पीछे धकेल दिया हुआ है तीन सौ सत्तर की मनसूखी के बाद, पाँच अगस्त के बाद। उससे पहले भी चलो ठीक है रूटीन था जिस तरह का चल रहा था, लेकिन इस मनसूखी के बाद जो है जिस तरह से धकेल दिया गया, उस चीज़ को बदलने के लिए कहीं ना कहीं अपने लोगों को अपलिफ्ट करने के लिए हमने एक कोशिश की। मकसद सीधा सिंपल था, सोशल वर्क, समाज, समाजी काम, समाजी कारकुन के कारकुन के तौर पे, चाहे वो सहाफ़त हो या सियासत हो।
अगर सहाफ़त की बात करें, आजकल जो है सहाफ़त में जो है ज़्यादा लोग आ गए हैं, क्या कहना चाहेंगे? सोशल एक्ट सोशल मीडिया जो है वो एक्टिव है, जो बाकी मेन स्ट्रीम मीडिया है उसमें जो है लोग कम दिखाई दे रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? कौन सी मीडिया जो अच्छी है, सोशल मीडिया या मेन स्ट्रीम या न्यूज़पेपर?
देखें जी, मैं किसी भी मीडिया हाउस को या किसी भी मीडिया का जो तरीका है, आप प्रिंट मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है या सोशल मीडिया है या जिसी भी जो भी मीडिया है, वहीं हम अक्सर लोगों को सवाल उठते हुए मतलब जो है क्वेश्चंस हम देखते हैं उठते हुए, कुछ लोग सवाल करते हैं इतना मीडिया हो गया, बहुत सारा मीडिया हो गया, ये भी सच है, बहुत सारा मीडिया हो गया, लेकिन सवाल क्रेडिबिलिटी का है, सवाल सच्ची खबर का है और सवाल आपका जो है टारगेट क्या है, एम क्या है, आपका मकसद क्या है।
कोई भी आदमी उठा के जो है वो एक जो है ठीक है, हम समझते हैं कि किसी किसी के अंदर जज्बा है कि काम करने का, लेकिन ये प्रोफेशन जो है ना, मैं प्रोफेशन की आपको बताऊँगा, ये प्रोफेशन जो है अखबार से शुरू होता है, प्रिंट जिस तरह से हम बात करते हैं प्रिंट की, लेकिन ये प्रोफेशन ही करप्ट हो चुका है। भाई साहब, सोशल मीडिया पे आपको मोस्टली जो भी जर्नलिज्म है वो मनी बेस्ड, मनी मिंटिंग के लिए है, ठीक है। वो मनी मिंटिंग के लिए क्यों है? क्योंकि एक सोशल प्लेटफॉर्म होगा फेसबुक और यूट्यूब जैसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो आपको पैसे देते हैं। जब आपका व्यूअरशिप बढ़ता है तो उसके बाद आपको जो है बाकी जो है लोग जो है वो क्या कहते हैं, लोग एडवर्टीजमेंट भी देते हैं। तो ये सोशल मीडिया का जो है, बाकी बड़े मीडिया हाउसेज या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, टीवी टेलीविजन वगैरह ऐसे वैसे, वो भी एडवर्टीजमेंट पे निर्भर है। ये सब नेक्सस है जनाब। तो नेक्सस सारा डिपेंडेंट एक व्यूअरशिप पे है। लोग जिसको जो देखते हैं, आज व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी पॉलिसीज में क्या चेंज आ गया तो लोग थोड़ा हड़बड़ा उठे हैं। बल्कि ये तो हम कब से देते आए हैं, वो हमारी डाटा सिक्योरिटी जो है वो रही नहीं है। वो तो किसी भी चीज़ में आप कोई भी ऐप जो है इंस्टॉल करते हैं या कुछ भी करते हैं, आज व्हाट्सएप ने खुल के बात की तो लोग घबरा गए। तो ये नेक्सस चल रहा है जनाब, ये व्यूअरशिप का नेक्सस, ये टीआरपी का नेक्सस, ये सब एक नेक्सस है। और लोग खबरों में खबरें कम ढूंढते हैं, ज्यादा टीआरपी ज्यादा ढूंढते हैं। ठीक।
क्या लगता है पुरानी सहाफ़त और आज की नई सहाफ़त में क्या फ़र्क दिख रहा है आप?
देखिए, पुरानी सहाफ़त कोई मॉरल सहाफ़त थी, प्रिंसिपल बेस्ड सहाफ़त हम समझते थे। आज शायद अपने आप को सहाफ़ी कहना बाइस बाइस फ़ख्र हुआ करता था जब सहाफ़त होती थी। आज अपने आप को मैं मैं अपना पर्सनल समझता हूँ कि आज अपने आप को सहाफ़ी कहना आ, कहीं ना कहीं एक इंसान के लिए थोड़ा सा वो आ, शर्मिंदगी वाला सब, सब, सबब बना दिया गया है जिस तरह की सहाफ़त इस टाइम पे हो रही है। मैं कहीं भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे अपने आप को सहाफ़ी कहलाना बिल्कुल पसंद नहीं करूंगा। मैं कभी नहीं चाहूँगा कि कोई मुझे सहाफ़ी कहे। मैं जिस तरह की सहाफ़त आज हो रही है, टीआरपी बेस्ड सहाफ़त, लोगों के मसाइल कम है, कौन किसी का सर फोड़ रहा है वो स्टोरी बहुत अच्छी चल रही है, खून बहता हुआ अच्छा चल रहा है, मतलब जेन्युइन स्टोरीज आपको जेन्युइन जो सहाफ़त है उसका कोई जो है वो वैल्यू रहा नहीं है।
जी। अगर हम बात करेंगे फोर जी को लेकर, गवर्नर इंतज़ामिया की जानिब से हर बार कहा जाता है कि गुड न्यूज़ दी जाएगी, गुड न्यूज़ दी जाएगी। वहीं आज जम्मू कश्मीर के जो मीडिया पर्सन हैं या कोई भी इदारा है मीडिया का, उनको परेशानी आ रही है, ये गुड न्यूज़ कब मुकम्मल होगी?
जनाब, ये तो गवर्नर साहब ही कह सकते हैं गुड न्यूज़ का मुकम्मल होगी, लेकिन यहाँ पे कोई भी क्रेडिबिलिटी नहीं रही गवर्नमेंट की और ना ही एडमिनिस्ट्रेशन की, ना इंतज़ामिया की कोई क्रेडिबिलिटी है और ना ही सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई क्रेडिबिलिटी है। आप देख रहे हैं बार बार कहते हैं, करते कुछ हैं, कहते कुछ हैं। वो अस्सी हज़ार करोड़ का पैकेज जो सरकार इलेक्शन लड़ते हुए दे रहे थे वो तो उन्होंने दे दिया, वो तो अब डाइजेस्ट भी हो गया, वो मालूम नहीं किसको डाइजेस्ट हुआ, कहाँ गया।
अब इन्होंने अट्ठाईस हज़ार चार सौ करोड़ का नया पैकेज दिया, पैकेज पे पैकेज देते हैं, लेकिन वो पैकेज जाते कहाँ मालूम नहीं है। क्रेडिबिलिटी कोई नहीं है। इनका एक गवर्नर आता है, वो कहता है कि भाई साहब यहाँ पे बहुत बड़ा घोटाला चल रहा है जेके बैंक के अंदर, वो बाद में घोटाला कहीं बाहर निकलता नहीं है, ठीक है। उसके बाद आता है कि हम पचास हजार नौकरियां देंगे, दूसरा आदमी वो कहता है पचास हजार, वो पचास हजार नौकरियां कहीं है नहीं, वो गायब है, उनकी कोई क्रेडिबिलिटी, उनसे कोई पूछने वाला नहीं है। अब अगर ये लोग कुछ कह रहे हैं कि फोर जी कल दे देंगे परसों देंगे, तो ये तो शेख चिल्ली वाली बातें हैं, तो ये तो करते आ रहे हैं, करनी तो मनमानी है। ये जम्मू ये किसान किसान प्रोटेस्ट में मैं सुन रहा था, किसी आदमी ने बड़ी अच्छी बात कही थी कि हम जम्मू कश्मीर के लोग नहीं हैं, हम किसान हैं, हम अपना हक लेना जानते हैं।
तो इसका मतलब क्या समझते हैं आप? वो उन्होंने कहा कि हम जम्मू कश्मीर के बाशिंदे नहीं हैं, हम किसान हैं, क्या समझते
ये बाइस शर्मिंदगी है जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए जब उन्होंने इस तरह की बात की है। वो ये बहुत शर्मसार करने वाली बात है हम लोगों के लिए कि हम लोग शायद अपने हकूक के लिए बात करने से भी घबरा रहे हैं और अपने हकूक की बात करना इस वक्त बहुत, मतलब जो अभी इस वक्त अपने हकूक की बात नहीं कर सकता तो वो किस तरह से अपने आप को जो है एक डेमोक्रेटिक सेटअप का हिस्सा बोलता है, एक डेमोक्रेटिक कंट्री का जो है एक बाशिंदा कह, कह, कहला सकता है अपने आप को।
अगर बात करेंगे हम भद्रवाह की, जो डिस्ट्रिक्ट डोडा में आता है, वहाँ पर जो है क्लस्टर यूनिवर्सिटी की मांग की जा रही है। क्या उम्मीद आपको लग रही है कि डीडीसी इंतखाबात में जो नुमाइंदे चुने गए हैं वो इसको पूरा करेंगे?
डीडीसी इलेक्शंस के नुमाइंदे, इनकी तो फ़िलहाल कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है कि क्या कुछ इनके हाथ में पावर्स रहेंगी, क्या कुछ रहेगा। ये भी इस तरह की, इस तरह के नमूने भी हमको देखने को मिलते हैं, इस तरह के मॉडल्स भी हमें जम्मू कश्मीर में ही देखने को मिलते हैं, जिन मॉडल्स के बारे में ये भी मालूम नहीं होता कि आगे जाके इन मॉडल्स को जो है इम्प्लीमेंट कैसे किया जाएगा। रही क्लस्टर यूनिवर्सिटीज़ या यूनिवर्सिटीज़, तरह के बड़े बड़े फैसले मैं नहीं समझता कि आ, मैं इस बारे में कुछ कह सकता हूं अभी कि इनके हाथ में क्या अथॉरिटीज़ इनकी रहेगी। बाकी यूनिवर्सिटीज़ हो, कोई भी चीज़ हो, देखिए पसमानदा इलाके हैं, चनाब वैली, भद्रवाह, बाकी इलाके पसमानदा इलाके हैं, वहाँ के लोगों को अगर कुछ चाहिए तो लोगों को मिल के खड़ा होना पड़ेगा और उनको अपने हक के लिए जो है वो एक लड़ाई लड़नी पड़ेगी, उसके बाद बदलाव आ सकता है। अदरवाइज़ हम उम्मीद नहीं कर सकते कि कुछ वहाँ पे उनको थाली में जो है मिलने वाला है।
क्या आप जो है सहाफ़त से काफ़ी टाइम से क्या मैसेज देना चाहेंगे जो नए लड़के या कोई भी इस सहाफ़त में आ रहा है, क्या मैसेज देना चाहेंगे कि किस तरह की सहाफ़त करनी चाहिए उन्हें?
देखिए, सहाफ़त में सबसे पहले आपका मॉरल जो है, आपका जो है मॉरल मॉरल्स आपके जो है वो सही हो, आपके जो है प्रिंसिपल्ड सहाफ़त करें, रीजनल बायस को आप दूर रखें, रिलीजियस बायस को आप साइड लाइन करें। आप देखें, आप जिसके कान नहीं है उसका कान बने, जिसकी आवाज़, जिसका जिसकी ज़बान नहीं है उसकी ज़बान बने, जिसकी आंख नहीं है उसकी आंख बने। आप मुआशरे का जो है एक हिस्सा है, एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप सही तरह से आप इस इस करप्ट प्रैक्टिसेस को साइडलाइन करके एक सही ऑनेस्ट जो है अप्रोच लेके चलेंगे तो शायद मुआशरे में आप बहुत बड़ा बदलाव आएगा। आपकी फ्यूचर जनरेशन्स जो हैं आपके लिए जो है एक एक ज़बरदस्त जो कहते हैं ना कि वो एक तरीके से आपको याद करेंगी और आपका, आपको वो रिमेंबर करेंगी, आपको याद करेंगी कि आप लोगों ने कोई तो कंट्रीब्यूशन अपनी सोसाइटी के लिए दिया, आपने एक ईमानदारी के साथ सहाफ़त की और आपने किसी भी बायस को जो है नहीं अपनाया, आपने हर चीज़ को जो है बहुत साफ, किसी बिना बिना कोई मज़हब के चश्मे, बिना किसी रीजन के चश्मे जो है वो देखा। आप भलेसा से हैं, हम मैं भद्रवाह का रहने वाला हूँ, आप भलेसा से हैं, हम जानते हैं कि रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स क्या होते हैं और रीजनल इश्यूज़ क्या होते हैं। अगर आप सहाफ़त में हैं तो मैं यही सजेस्ट करूँगा कि सहाफ़त अनबाइस्ड होनी चाहिए और प्योर होनी चाहिए। जी।
तो अगर हम बात करेंगे सोशल मीडिया के बारे में जो है काफ़ी पोर्टल जो बने हुए हैं, उन पर बात करते हैं कि वो जो है हाल ही में बंद होने वाले हैं। क्या लगता है कि ये पोर्टल बंद होंगे या नहीं, कि इससे अच्छा प्लेटफॉर्म बच्चों को मिल रहा है?
देखिए, मैं इस बारे में नहीं कह सकता कि ये बंद होंगे या नहीं होंगे, बट ये है कि जिस तरह का मिस इन्फॉर्मेशन या जिस तरह के जो भी पोर्टल्स से अभी जो कुछ हो रहा है, तो पोर्टल से तो बेनिफिट हो रहा है सरकार को, क्योंकि सरकार और बाकी जितनी भी सरकार एक अथॉरिटी नहीं है, इकोनॉमीज एक सिर्फ सरकार नहीं चलाती, एक पैरेलल इकोनॉमी भी होती है जिसको बहुत, जिसको जो एक ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड हर तरह की बहुत सी चीज़ें होती है, ब्यूरोक्रेट्स हैं, बिजनेसमैन हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं जो ये अथॉरिटी बनाते हैं, पूरी अथॉरिटीज़ हैं जो जो गवर्न करती हैं, ठीक है। ये उन सब के बेनिफिट में है। जब तक ये उनको फ़ायदा पहुंचा रहा है तब तक ये चल रहा है, जिस दिन ये उनको नुकसान पहुंचाने लगेगा तो इसके ऊपर जो है वो लगाम लगाने की कोशिश करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया ओवैस साहब हमारे साथ वक्त देने के लिए। और जिस तरह आप जानते हैं कि डीडीसी इंतखाबात भी हुए, फोर जी नहीं आ रहा है, काफ़ी परेशानी लोगों को आ रही है, उनको भी इजाला नहीं हो रहा है। बाकी इसी तरह की जो है हमें बड़े बड़े लोगों का इंटरव्यू करने के लिए हम आपकी खिदमत में हाजिर होते रहेंगे। बने रहें जेके दास्तान के साथ।